मित्रों आज के बेडियों में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि 20 अक्टूबर 2020 का दिन तुलारासी वालों के लिए कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीवन में क्या-क्या पडिवर्तन क्या-क्या बदलाब होगा लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 20 अक्टूबर 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है चतुर्थी नक्षत्र है जिस्ठा पक्ष है सुकल पक्ष दिन है मंगल बार आज के दिन सुर्य उदे का समय है 6 बजी के 25 मिनट में सुर्य अस्त का समय है 5 बजी के 46 मिनट में रितू है सरद आज का दिन काल है 11 घंटे 20 मिनट 44 सेकेंड का महिना है अस्विन आज के दिन सुभ समय सुरू होता है 11 बजी के 40 मिनट एम से 12 बजी के 15 मिनट पीम तक असुभ काल सुरू होता है 8 बजी के 41 मिनट एम से 9 बजी के 26 मिनट एम तक राहु काल सुरू होता है 2 बजी के 55 मिनट पीम से 4 बजी के 20 मिनट पीम तक दिसासूल है उत्तर दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो के अंत में आपके आज के दिन का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके सुवस्त के बारे में मित्रों सुवस्त के दृष्टी कौन से आपका समय सामान से थोरा सा नीचे है मित्रों आज के दिन जिस काम को करने से आपको खुसी मिले आप वही काम करें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले समय के दृरान आपके सुवस्त के मामलों में कहीं कोई पढ़ेशानी नहीं होगा लेकिन अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के दृष्टी कोन से आपका समय सामान ने रहेगा न जियादा बिहतर न जियादा खराब मित्रों आज के दिन अगर आप किसी भी विक्ती के साथ धन संपती का लेन देन करते हैं पैसों का आदान परदान करते हैं तो लेन देन करने से पहले सामने वाले बिक्ती के बारे में आपको शाड़ी बातें पता करनी होगी और साड़ी जानकाडी प्राप्त करने के बाद ही आप धन संपती का लेन देन करें अन्य था आने वाले समय के दोरान पैसों के मामलों में आपको पड़िशानी का सामना करना पड़ेगा वैसे अगर आपके घर पड़िबार की बात करें तो घर पड़िबार के दृष्टी कोन से आपका शमय बहुत ही जियाद बिहतर और सांदार है दोस्तों आज से पहले अगर आपके घर पड़िबार में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई समस्या था तो आज के दिन उस पड़ेशानी को खत्म करने का पड़ियास आपको करना होगा लेकिन अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टी कोन से आपका शमय सामान से थोरा सा नीचे है मित्रों आज से पहले अगर आपके प्रेम संबंध में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई समस्या था तो आज के दिन उस पड़ेशानी को आपको खत्म करना होगा तो इसके बाद बात करते हैं आपके आजी के दिन के अनोखे टोटके भाग्य साली रंग और भाग्य साली अंक के बारे में मित्रों टोटका बहुत ही जियादा सामान्नी है आजी के दिन आप अपने समय को बेहतर और सांदार बनाने के लिए सुर्ज नमस्कार करें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका आने वाला समय सांदार हो जाएगा मित्रों आज आपके लिए भाग्य साली रंग है पारदर्सी और गुलाबी आज आपके लिए भाग्य साली अंक है आठ यानी की एट तो यही था आज के दिन का रासी फल तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सबस्क्राइब कर दें इस वीडियो को आप हर जगह से यर कर दें धन्यवाद